तो दोस्तों, जैसा कि आप लोगों ने बहुत दिनों से डिमांड किया था कि सर आप BSc 6th semester पर वीडियो अपलोड करें, तो आज से मैं आपके लिए आपके BSc third year six semester botany का वीडियो अब अपलोड करूंगा। तो आने वाले दिनों में आपको बॉटनी का जो फ़र्स्ट पेपर है उस पर वीडियो मिलेंगे और मैं पूरी कोशिश करूंगा कि हर एक यूनिट से वीडियो अपलोड करूं। बट यहां पर आपको बता दूं कि आपके सिलेबस इतने ब्रॉड है कि हर एक टॉपिक को कवर कर पाना इम्पॉसिबल है। तो मैं पूरी कोशिश करूंगा कि जितने भी इम्पोर्टेंट टॉपिक है मैं उन्हीं टॉपिक को कवर करूं। और यदि आप चाहते हैं कि कोई स्पेशली मैं टॉपिक देखूं या आपको वो टॉपिक हार्ड लगता है तो प्लीज़ ज़रूर कमेंट करिएगा। और आज के इस वीडियो में मैंने जो टॉपिक लिया हुआ है वो है यूनिट सिक्स, जिसका टाइटल है Nanotechnology. तो आइए सबसे पहले समझते हैं कि Nanotechnology होता क्या है। तो Nanotechnology में जो सबसे इम्पॉर्टेंट वर्ड है वो है नैनो, जो कि ग्रीक वर्ड से आया हुआ है, जिसका मतलब होता है ड्वार्फ यानी कि बौना। तो यहाँ पर नैनो कहने का मतलब होता है कि बहुत छोटी वस्तु। तो जब हम किसी वस्तु को बहुत ही छोटे साइज़ में यानी कि ड्वार्फ साइज़ में लेकर आते हैं तो उसको हम बोलेंगे नैनो। तो नैनो का साइज़ कितना होगा? उसका साइज़ होगा टेन के पावर माइनस नाइन मीटर, यानी कि टेन के पावर माइनस नाइन को हम नैनो का नाम देते हैं। तो सोच सकते हैं आप ये कितना छोटा होता होगा। अगर हम एग्जाम्पल की बात करें, ह्यूमन के हेयर का जो डायमीटर होता है यानी कि हमारे बाल का जो व्यास होता है, उसके व्यास से साठ हज़ार गुना छोटा एक नैनोमीटर होता है। तो सोच सकते हैं कि एक नैनोमीटर कितना छोटा होगा। तो यहाँ पर आप एक साइज़ का स्केल देख सकते हैं जहाँ पर हंड्रेड पिकोमीटर से वन मिलीमीटर तक दिया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर जो स्मॉलेस्ट साइज़ है वो है वन हंड्रेड पिकोमीटर और सबसे जो लंबी साइज़ है वन मिलीमीटर। तो यहाँ पर बढ़ता हुआ क्रम है साइज़ का, ठीक है, ऐसे बढ़ता हुआ क्रम दिया हुआ है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें सबसे जो छोटी साइज़ है वो एटम की है, वो है ज़ीरो पॉइंट वन नैनोमीटर। अगला जो एग्जाम्पल है ये है ग्रुप ऑफ कार्बन जो कि है फुलरीन सी सिक्सटीन, इसकी जो साइज़ है वो है वन नैनोमीटर। उसी तरह अगर हम बात करें डीएनए की, तो डीएनए की जो साइज़ होती है वो होती है टू नैनोमीटर। वहीं अगर हम बात करें बैक्टीरिया की, तो बैक्टीरिया की साइज़ होती है ज़ीरो पॉइंट वन फाइव से लेकर टू माइक्रोन मीटर तक। वहीं अगर हम बात करें हेयर की, तो इसका जो डायमीटर होता है वो होता है सिक्सटी माइक्रोन मीटर। तो सोचिए हेयर से लगभग साठ हज़ार गुना छोटा होता है हमारा नैनो पार्टिकल। तो यहाँ पर आपको बता दें कि जो नैनो पार्टिकल है उनकी जो साइज़ होती है उसका जो रेंज होता है वन नैनोमीटर से हंड्रेड नैनोमीटर के बीच होता है। जैसे अगर हम बात करें वायरस की, तो वायरस की जो साइज़ होती है वो होती है ten to one hundred fifty nanometre. यहाँ पर और भी नैनो पार्टिकल दिए गए हैं, जैसे कि क्वांटम डॉट्स, जिसका जो साइज़ है वन से लेकर फाइव नैनोमीटर तक है। वहीं इसके अलावा गोल्ड पार्टिकल का जो साइज़ दिया है वो दिया हुआ है टेन से twenty five nanometre. I hope कि इस कंपैरिजन चार्ट से आपको नैनो पार्टिकल से जुड़े हुए जो टॉपिक है या कंसेप्ट है वो अच्छे से समझ में आ गया होगा कि नैनो पार्टिकल कितना बड़ा होता है। बस यहाँ पर आप ये याद रखिएगा कि एक नैनोमीटर में टेन के पावर माइनस नाइन मीटर होते हैं। आइए नेक्स्ट हम बात करते हैं History of Nanotechnology की। तो Nanotechnology का हिस्ट्री जो है वो बहुत ही पुराना है। जैसे अगर हम अपने भारत की बात करें तो काजल आप सभी जानते हैं कि छोटे बच्चों को और ऐसे भी औरतें काजल लगाती हैं। तो ये जो काजल है ये एक प्रकार की इंडिकेशन है Nanotechnology का। अब काजल तैयार कैसे होता है? पहले समय में जो काजल होते थे वो कंट्रोल कंबर्शन करते थे कोकोनट ऑयल और क्या कहते थे कि सिल्वर प्लेट पर उसको गर्म करके बनाते थे। तो काजल में क्या पाया जाता है? कार्बन के नैनो पार्टिकल पाए जाते हैं। और आपको बता दें कि काजल में एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टी पाई जाती है। इसके अलावा अगर हम बात करें 1857 में माइकल फैराडे ने क्या किया था कि कोलाइडल सस्पेंशन का जो प्रॉपर्टी है उसका स्टडी किया था रूबी गोल्ड में, और उन्होंने अलग-अलग कलर के गोल्ड सॉल्यूशन बनाए थे। और ये जो अलग-अलग कलर का सॉल्यूशन बना था, उनका कहना था कि डिफरेंट साइज़ के गोल्ड की वजह से, या फिर कह सकते हैं गोल्ड के नैनो पार्टिकल की वजह से अलग-अलग कलर के सॉल्यूशन बनते हैं। तो किस तरह से नैनो पार्टिकल से अलग-अलग कलर बनते हैं, जब मैं आपको Nanotechnology में प्रॉपर्टी पढ़ाऊंगा तो इस बारे में हम डिस्कस करेंगे। The concept of nanotechnology was first put forward by great physician Richard Feynman. तो Nanotechnology का जो कंसेप्ट सबसे पहले दिया था वो दिए थे रिचर्ड फेनमैन ने। अगर वहीं हम बात करें कंसेप्ट ऑफ नैनोमीटर, तो नैनोमीटर का जो कंसेप्ट है वो सबसे पहले रिचर्ड सिगमोंडी द्वारा 1925 में दिया गया था और इसके लिए उन्हें नोबेल प्राइज़ भी दिया गया था केमिस्ट्री में। तो जैसा कि हम सभी जानते हैं कि जो नैनोमीटर है एक प्रकार से साइज़ मेजरमेंट के लिए यूज़ होता है। लेकिन यहाँ पर आपको एक बात बता दें कि जो एक्चुअल टर्म है Nanotechnology का वो फर्स्ट यूज़ किया गया था जापानीज साइंटिस्ट नोरियो टेंग्यूची द्वारा 1974 में। कुछ सालों बाद लगभग 1991 में इजिमा और अदर जापानीज साइंटिस्ट ने एक कार्बन नैनो ट्यूब का फॉर्मेशन किया। तो ये जो कार्बन नैनो ट्यूब था इसमें इसके अंदर हाईली स्ट्रेंथ थी, फ्लेक्सिबिलिटी थी, जो कि एक प्रकार का पॉलीमर था और इसका यूज़ होता था थर्मल और इलेक्ट्रिकल प्रॉपर्टी के लिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये एक प्रकार का कार्बन नैनो ट्यूब है। आइए नेक्स्ट हम बात करते हैं कि कैसे हम Nanotechnology को डिफाइन कर सकते हैं, उसका कंसेप्ट क्या है और उसका टेक्निक है क्या।
तो सबसे पहले हम बात करते हैं नैनो साइंस की। Nano science is the study of phenomenon, the manipulation of material at atomic, molecular and macromolecular scale where property differ significantly from those at large scale. यानी कि जो नैनो साइंस है ये एक प्रकार का ऐसा टेक्निक है जिसमें कि एटम या मॉलिक्यूल का या फिर जो माइक्रो मॉलिक्यूल है उनको मैनिपुलेट किया जाता है, उसमें बदलाव किया जाता है, जिससे कि जो बड़े मॉलिक्यूल है वो छोटे मॉलिक्यूल में बदल जाते हैं और उनकी जो प्रॉपर्टी है, जो पहले प्रॉपर्टी थी वो बदल जाती है। यानी कि लार्ज स्केल पे जो प्रॉपर्टी थी वो अलग थी, अब जब माइक्रो स्केल पर आते हैं तो उसकी प्रॉपर्टी में क्या हो जाता है, बदलाव हो जाता है। तो यही टेक्निक कहलाती है नैनो साइंस। आइए इसको एग्जांपल के थ्रू समझते हैं। तो Nanotechnology का यूज़ सबसे ज़्यादा बेनिफिशियल है एग्रीकल्चर में। तो इसका एक एग्जांपल है नैनो यूरिया। तो नैनो यूरिया के लेवल पे जब हम यूरिया को ले गए तो वहाँ पर उसके जो प्रॉपर्टीज़ थी उसमें चेंजेस देखने को मिली। यानी कि जब नैनो स्केल पर यूरिया था तो वो बहुत ही इफ़ेक्टिव था, उसका जो कंटेंट यूज़ हो रहा था, मतलब अमाउंट जो यूज़ हो रहा था अब कम यूज़ हो रहा था, लेकिन उसकी प्रॉपर्टी जो थी और बढ़ गई। तो यहाँ पर आप एक बात ज़रूर याद रखिएगा कि जब हम एटॉमिक लेवल पर ले जाते हैं, यानी कि जब बहुत छोटे लेवल पर किसी मॉलिक्यूल को ले जाते हैं तो वहाँ पर उसकी प्रॉपर्टी पॉजिटिव भी हो सकती है और निगेटिव भी हो सकती है। अब एक कंसेप्ट और समझ लेते हैं नैनो पार्टिकल की। नैनो पार्टिकल है क्या? तो ऐसा सबसे छोटा पार्टिकल जो कि पूरी यूनिट को रिप्रेजेंट करे उसे हम बोलते हैं नैनो पार्टिकल। यहाँ पर आपको बता दें कि जो नैनो पार्टिकल होते हैं इनकी तीन मुख्य विशेषताएं हैं। जो सबसे पहली विशेषता है, they are highly mobile in the free state, यानी कि जब ये मुक्त रूप में होते हैं ये बहुत ही गतिमान होते हैं, यानी कि इधर उधर दौड़ते रहते हैं। दूसरा पॉइंट ये है कि जब भी कोई छोटी पार्टिकल होती है वो अपना जितना छोटा होता है उतना ही सरफेस एरिया कवर करना चाहता है, यानी कि अपने सरफेस एरिया को बढ़ाना चाहता है। तो नैनो पार्टिकल में भी यही होता है कि वो बहुत छोटा होने की वजह से अपने सरफेस एरिया को बढ़ाना चाहता है। थर्ड पॉइंट है, ये क्वांटम इफेक्ट को रिप्रेजेंट करते हैं। तो दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो जो कि Nanotechnology पर आधारित था। अगले पार्ट में हम Nanotechnology से जुड़े हुए जितने भी टॉपिक आपके सिलेबस में इंक्लूड है उन सभी टॉपिक को डिस्कस करेंगे। तो आपको आज का ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा, और कोई भी डाउट है आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।